आगामी कार्यक्रम प्रायोजित किया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।
और मैं आपको बताना चाहती हूँ, चाहे आप कुछ भी सोचते हो, ये संदेश जो आज मैं आपसे साझा करूँ, ये हो सकता है कुछ सबसे महत्वपूर्ण संदेशों में से एक हो जो आपने सुना हो, क्योंकि जब यीशु हमें एक नया जीवन देते हैं तो उसके साथ एक जीवन शैली आती है जो उसके साथ चलती है। यीशु हमारे चंगाई दाता हैं। तीन यूहन्ना दो में लिखा है, हे प्रिय, मेरी ये प्रार्थना है कि जैसे तू आत्मिक उन्नति कर रहा है वैसे ही तू सब बातों में उन्नति करे और भला चंगा रहे। हम्म, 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 हे प्रिय, मैं प्रार्थना करता हूँ कि हर प्रकार से उन्नति करे और कि तुम्हारा शरीर भला चंगा रहे, तब भी जब तुम मैं जानता हूँ कि तुम्हारा प्राण भला चंगा रहता है और उन्नति करता है। ओके, क्या मैं आपको बता दूं, आप एक बीमार प्राण में स्वस्थ शरीर नहीं रख सकते। मैं प्रार्थना करता हूँ कि तेरा शरीर भला चंगा रहे वैसे ही जैसे तेरा प्राण भला चंगा है। इसलिए आपको ये समझना होगा कि हमारे जीवन का हर क्षेत्र दूसरे क्षेत्र पर प्रभाव डालता है। यदि मैं आत्मिक रूप से स्वस्थ नहीं तो ये मेरे अन्य क्षेत्रों पर प्रभाव डालेगा। यदि मैं आत्मिक रूप से स्वस्थ नहीं तो ये मेरे अन्य क्षेत्रों पर प्रभाव डालेगा। यदि मैं मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं, आप जानते हैं, आप चिंता करके खुद को बीमार कर सकते हैं। तो ये पूरा आपस में जुड़ा है और हम अपने जीवन के एक पूरे भाग को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और ये सोचे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या मैं आपको कुछ बता सकती हूँ? यदि आप उस शरीर से बाहर निकल जाए जो आपके पास है, इस शहर में या कहीं और ऐसा कोई भी स्टोर नहीं जहां से आप इसे खरीद सकते हैं। <laughs> तो इसका मतलब यह है कि मुझे घर की देखभाल करनी होगी। आप जानते हैं, मैं इतना ही बस कर सकती हूँ। मैं डेव की तरह इस सुबह होंगी। पता है, हमारा भाग है कि मैं आपको बताऊं, मैं जानती हूँ कि मैं क्या <laughs> करने वाली हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप में से कुछ आज, और ना केवल वो लोग जो यहाँ हैं, पर वो लोग जो टीवी से देख रहे हैं, जो आप जानते हैं, मेरा मतलब है कितने बीमार लोग हैं वहाँ और कितने लोग जिन्हें हर समय बुरा महसूस होता है, पूरी तरह बीमार। और मैं ये दिखावा नहीं कर रही, मेरे पास हर बात का जवाब है, पर मैं ये कह रही हूँ कि हम कुछ कर सकते हैं उस भाग के बारे में जिसके बारे में हम थोड़ा बहुत जानते हैं। क्या यदि आप पहले से ही सही बातें कर रहे हैं तो बधाई हो, दूसरे लोगों के लिए उदाहरण बने, उनके गले में जबरदस्ती बातें ना उतारें।
और उन्हें वो करने को मजबूर करें जो आप करते हैं। पर एक उदाहरण बने। जानते हैं लोग नियमित रूप से मुझसे पूछते हैं, आप इस उम्र में कैसे इतने फिट रह सकती हैं? खैर, मैं स्वयं की देखभाल करती हूँ और बहुत लंबे अरसे तक मैं ऐसा नहीं कर रही थी। और आप जानते हैं परमेश्वर ने मुझे क्या दिखाया? उन्होंने कहा, यदि तुम ये बातें करना शुरू नहीं करोगी जो मैंने तुमसे करने को कही है, और उनमें से एक थी कसरत करना। उन्होंने कहा तुम अंतिम तिहाई यात्रा के लिए शक्तिशाली नहीं रहोगे। और करीब दस साल पहले मैंने नियमित रूप से कसरत शुरू की और मैं आपको ईमानदारी से कहूं, अगर मैंने वो शुरू नहीं किया होता तो आज मैं आपके सामने इस तरह फिट नहीं खड़ी हुई होती। बस ये इतना सरल है। दो साल तक मैं काफी बीमार थी। मैंने कसरत शुरू की जब मैं 63 की थी। दो साल तक मैं बीमार थी। मेरा मतलब आपको शायद मजा ना आया हो जब तक आप इतने बीमार ना हो जाए कि आपको टॉयलेट में गिर जाना पड़े। ओह, मुझे प्रार्थना करनी होगी। मेरा मतलब है मैं नीचे नहीं उतर सकती। मैं अंत में गिर गई और मैंने सोचा मुझे अब पता नहीं क्या करना है। मुझे पता है मैं आप लोगों को कुछ पागलपन की बातें बता रही हूँ, पर यह जरूरी है। पर मैं आपसे आपके भविष्य के बारे में बात कर रही हूँ। मैं बात कर रही हूँ कि आप अपने भविष्य में निवेश करेंगे, किसी और की तरफ ना देखें जो शायद आपसे काफी अच्छे ज्यादा शेप में, काश मैं भी ऐसी दिखती। उन्होंने ये कामना से नहीं पाया। ओह, ये उससे भी बेहतर है जो हम सोचते हैं कि ये है। वो हमारे सब पाप क्षमा करते हैं और हमारे सभी रोगों को चंगा करते हैं। मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहूंगी, क्या हम चमत्कार चाहते हैं या हम जिम्मेदारी चाहते हैं? मुझे ये एक और ट्वीट लगती है। मेरा मतलब है गंभीरता से कहूं, क्या हर बार हम चमत्कार पाना चाहते हैं? अगर कुछ गलत होता है और हम अपेक्षा करते हैं कि परमेश्वर दया करे और सब कुछ चमत्कार से ठीक हो जाए, क्योंकि यदि वो ऐसा करते हैं तो हमें कुछ नहीं मिलेगा। इस वीकेंड जो मैं सिखा रही हूँ उसका एक हिस्सा ये भी है कि सीखे कैसे आज्ञाकारी हुआ जाता है, और ये भी आज्ञाकारिता का एक क्षेत्र है। बाकी सब की तरह हम नहीं कह सकते। खैर, मैं जानती हूँ मुझे सोने जाना चाहिए, पर मुझे पता है मैं पर्याप्त नींद नहीं ले रही, पर मैं जानती कि मुझे कसरत करनी चाहिए, पर मैं जानती कि मुझसे ये नहीं होगा। तो असल में जो आप कह रहे हैं वो मुझे पता है ये गलत है, पर मैं उम्मीद कर रही हूँ कि मैं ये कर सकती हूँ और मुझे इससे कोई समस्या नहीं होगी।
ये आपकी आत्मिक माता है जो आपकी मदद करने की कोशिश कर रही है। अब आह, मैं कहाँ जाना चाहती हूँ? बस कहीं चलते हैं मेरे ख्याल से। क्या आपको पेंट का एक फ्रेश कोट चाहिए या पूरा प्रोग्राम पुनर्निर्माण और मरम्मत का? क्या मैं आपको कुछ बता सकती हूँ? कभी भी देर नहीं होती दोबारा शुरुआत के लिए। और मैं आपको सच्चाई बताऊंगी, चाहे इस समय आप कितना भी बुरा क्यों ना महसूस कर रहे हो, और शायद आप जल्दी से लिख सके अपने शरीर के दस अलग अलग क्षेत्र जो आपको समस्या देते हैं। आप में से कितने ये कर सकते हैं? लिखना शुरू करो। ऊह, कितने लोग भाई। बहुत दयाशील दिन है। बहुत बार जब हम चीज़ों को सुधारना शुरू करते हैं तो हमारे शरीर पर एक दौरा पड़ता है और हम सोचते हैं, खैर मैं ये नहीं करूंगा। आपको मुझे देखना चाहिए था उन दिनों जब मैं स्क्वाट करने की कोशिश कर रही थी और मेरे घुटने जवाब दे गए, मैं वो नहीं कर सकी। ये कुछ ऐसा है, मेरा मतलब है आपको कोई मज़ा नहीं आता जब तक कि आप अपनी पीठ पर एक बारबेल ना लांद ले। और फिर मैं सोचती हूँ, मैं ये कर रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ। अब आप जो चीज़ें नहीं कर सकती जो आपको चोट पहुंचाती है, पर यदि आपके साथ कोई है जो अच्छे से कसरत करवा सके, फिर आपको चोट नहीं लगेगी। और पता है आपको एक ट्रेनर को कैसे पैसे देने हैं, वो आप समझ सकते हैं। आपको करना चाहिए। आपको हिलना होगा, आपको हिलना डुलना होगा, आपको मुंह करने होंगे। आप ये सब कर सकते हैं, आप फ्रेश हो जाएंगे, आप सबके ऊपर निर्भर नहीं रह सकते। मेरा मानना है कि हम सब कुछ कर सकते हैं यदि हम थोड़ी मात्रा में करें। हमारे जीवन में बहुतायत है जो समस्याएं बनती हैं। आप एक रात नींद गंवा सकते हैं या इधर उधर कुछ रातें अपने जीवन के कुछ काल में आप सचमुच बहुत ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं जब आप कुछ निर्मित करने की कोशिश करते हैं, पर हम गलत चीज़ें नहीं कर सकते बार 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 और ये सोचते रहें कि हम इसे निभा पाएंगे। तो मैं आपको दोबारा पूछ रही हूँ कि आप एक निवेशक हैं या जुआरी? मैं कुछ ऐसे लोगों को देखना पसंद करूंगी जो इस पर सचमुच बढ़िया महसूस करें। निवेश करना शुरू करें। मैं देखना चाहूंगी कि आप भविष्य के लिए अपने स्वास्थ्य में निवेश करने लगें। आमीन। इंतजार ना करिए, करना शुरू कर दीजिए, इसे अभी कीजिए। एक कुरिन्थियों छह बारह, सब वस्तुएं मेरे लिए उचित तो हैं, अनुमति प्राप्त और कानूनन प्रेरित पौलुस ने कहा, परंतु सब वस्तुएं लाभ की नहीं, मेरे लिए जो अच्छी हैं तुरंत लाभ पहुंचाने वाली, जब मैं इसे दूसरों के मुकाबले देखता हूं। सब वस्तुएं मेरे लिए उचित हैं, परंतु मैं किसी बात के अधीन ना होऊंगा। और मैं इसे अंडरलाइन करती हूँ कि मैं किसी बात के लिए अधीन नहीं होऊंगी या उसके सामर्थ्य के अधीन रहूँगा। तो पौलुस क्या कह रहा था? जानते हैं कि आप दिन में दो बार एक डजन कुकीज खा सकते हैं और फिर भी स्वर्ग जा सकते हैं। आपको स्वर्ग जाने के लिए पानी पीने की जरूरत नहीं, आपको स्वर्ग जाने के लिए सोने की जरूरत नहीं। आप तनावग्रस्त हो सकते हैं और स्वर्ग भी जा सकते हैं, पर यह जीने का सर्वोत्तम तरीका नहीं है। ये जीवन के आनंद लेने का तरीका नहीं है जो जीवन देने के लिए यीशु हमारे लिए मरे, और ये दूसरों के लिए अच्छा उदाहरण बनने का भी बढ़िया तरीका नहीं है। मैं जो चाहूं मैं वो कर सकती हूं, पर मैं किसी भी चीज का गुलाम नहीं बनूंगी। अब तक कोई भी नए सिरे से जन्मा आत्मा से भरा मसीही, अब तक मसीही ये कहें, अगर मैं एक कुकी खाऊं तो मुझे एक थैला खाना पड़ेगा, अगर मैं एक पटेटो चिप्स खाऊं तो मुझे पूरा थैला खाना पड़ेगा। <laughs> उसमें कुछ खराबी है। हमारे पास आत्मनियंत्रण का फल है। मैं एक कुकी खा सकती हूँ और बाकी नहीं खाऊंगी। मैं कुछ खा सकती हूँ या कुछ भी नहीं खा सकती। खाना मेरा परमेश्वर नहीं है। आमीन। <laughs> उहुहु। बढ़िया, चलिए देखते हैं और क्या है जिससे मैं आपको खुश करूं। एफ्राडोइट की ओर देखते हैं। मेरे ख्याल से हमें इसकी ज़रूरत है। मेरे ख्याल से फिलिप्पियों दो पच्चीस आपको ये बताना ठीक होगा। इस तरह से तुम्हारी मामा तुमसे बात करना चाहेंगी। खैर, ये तुम्हारी सोच है, मेरी नहीं। <laughs> फिलिप्पियों दो पच्चीस से तीस पर मैंने एफ्राडोइट, जो मेरा भाई और सहकर्मी और सगी मेरी सेवा टहल करने वाला योद्धा और तुम्हारा दूत और आवश्यक बातों में तुम्हारा पास भेजना आवश्यक समझा, क्योंकि उसका मन तुम सब में लगा हुआ था। इस कारण वो व्याकुल रहता था, क्योंकि तुमने उसकी बीमारी का हाल सुना था और निश्चय वो बीमार तो हो गया था, यहाँ तक कि मरने पर था। परंतु परमेश्वर ने उस पर दया की, केवल उस पर ही नहीं पर मुझ पर भी, कि मुझे शोक पर शोक न हो, इसलिए मैंने उसे भेजने का और भी यत्न किया कि तुम उससे फिर भेंट करके आनंदित हो जाओ और मेरा भी शोक घट जाए। अब ये देखें, इसलिए तुम प्रभु में उससे बहुत आनंद के साथ भेंट करना और ऐसों का आदर किया करना, क्योंकि वही मसीह के काम के लिए अपने प्राणों पर जोखिम उठाकर मरने के निकट हो गया था, ताकि जो घटी तुम्हारी ओर से मेरी सेवा में हुई उसे पूरा करे, जिस दूरी ने हमें रोका उसे करने से। तो ये एक तरह से दिलचस्प है कि वो कह रहा है, देखो तुम्हें इस व्यक्ति का आदर करने की ज़रूरत है, इसने इतनी मेहनत की है, पर इसने इतनी ज़्यादा मेहनत की उसने स्वयं को मार डाला। हालांकि एक बात जो मुझे दिलचस्प लगती है वो है, यदि वो मसीही के लिए इतनी कड़ी मेहनत कर रहा था तो फिर परमेश्वर ने उसकी सुरक्षा क्यों नहीं की और उसे बीमार होने से क्यों नहीं बचाया?
क्योंकि आप परमेश्वर का नियम नहीं तोड़ सकते, परमेश्वर के नाम पर भी नहीं, और इससे बस निभाते चलो। ओ, वो, और ये जब कभी भी हुआ, मैं अड़तीस साल की थी जब बाइबल स्टडी में सिखा रही थी, और पाँच साल मैंने एक और चर्च में काम किया, पर मैंने उस चर्च में सचमुच बहुत परिश्रम किया और फिर हमने अपनी खुद की सेवकाई शुरू की अट्ठाईस साल से कुछ ऐसा ही, और इसमें जितनी मेहनत लगी और जितना तनाव मुझे सहना पड़ा, क्योंकि मुझे पता नहीं कि आज मैं आपको क्या बता रही हूँ, और मैंने बहुत सी बातों को हाँ कह दिया, कुछ बातों को मैं ना कह सकती थी और फिर भी वो कर सकती थी जो मुझे करने की ज़रूरत थी। केवल एक तरीका है जिसे आप अपने जीवन से कुछ तनाव कम करना सीखेंगे, पहले ना कहना सीखें, जब आप अपने हृदय में जानते कि आपको ना कहने की ज़रूरत है। आप में से कितनों को मुश्किल होती है ना कहने में? इतने लोग। आप में से कितनों में गलत जिम्मेदारी का एहसास होता है? आपको लगता है कि आपको वो सब ठीक करने की ज़रूरत है जो वहाँ बाहर है, जिसे सुधार की ज़रूरत है। देखिए, मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, क्योंकि अपने बचपन में शोषित होने के कारण और उससे अपनी माँ से छुपाने की कोशिश जो मेरे पिता मेरे साथ कर रहे थे, मैंने हर बात की जिम्मेदारी स्वयं पर ली, घर में शांति बनाए रखने के लिए, उन्हें खुश करने के लिए। इसलिए अभी भी मुझे उन सब बातों से निपटना पड़ता है। मुझे स्वयं से ऊंचे स्वर में कहना पड़ता है, इससे तुम्हारा कोई सरोकार नहीं है। कई बार स्वयं से अच्छे से बात करना लाभदायक होता है, बहुत ज़्यादा। आमीन। अब देखिए, पचास से साठ प्रतिशत लोगों को ना कहने में कठिनाई होती, तो हम पवित्र आत्मा की अगुवाई के पीछे कैसे चल सकते हैं जो हमें जीवन की ओर ले जाएगी, जो बहुतायत का है। यदि हमें लोगों को ना कहने में कठिनाई होती है, जब पवित्र आत्मा हमसे कह रहा है कि लोगों को ना कहो, तो हमें कठिनाई क्यों होती है? हम उसके बारे में ज़्यादा परवाह करते हैं कि वो क्या सोचते हैं। हम नहीं चाहते कि वो हमसे अपसेट हो, हम चाहते कि हर कोई हमें पसंद करें, हम चाहते हैं हर कोई हमें महान समझे। ये ऐसा हो सकता है जैसे जानते हैं मेरा हृदय बहुत उदार है और मैं बस लोगों की मदद करना चाहती हूँ और आपको पता है कि वो अच्छा है। ये एक वरदान भी हो सकता है जो परमेश्वर आपको दे सकते हैं, पर एक वरदान को ज़्यादातर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, वो आपको मुसीबत में डाल सकता है। मैं लोगों को जानती हूँ जिन्हें दया का वरदान मिला है और मैं आपको बता रही हूँ कि यदि वो सावधान ना रहे तो वो लोगों को सुधार नहीं सकते, क्योंकि हर चीज़ है जैसे चलिए मैं भी थक गई हूँ, मेरे साथ बने रहें। खुद की देखभाल करना शुरू करें। तो मैंने स्वयं को बीमार कर लिया Yesu के लिए काम करते करते। सारा समय डॉक्टर के पास भागते हुए, डॉक्टर पर नाराज होते हुए, क्योंकि वो मुझे बता नहीं रहे थे मैं तनाव में हूँ। मैं तनाव में नहीं हूँ। पता है मैं क्या चाहती हूँ, क्या करूँ, मुझे कुछ दें, अब ये लीजिए, मुझे कुछ दे ताकि मैं उस तरह जी सकूँ जिस तरह मैं जीना चाहती हूँ और मुझे कोई समस्या ना हो। ओ ओ यह है परमेश्वर, मुझे ऐसी गोली दें ताकि मैं एक पागल व्यक्ति की तरह जी सकूँ। क्या हम सोशल मीडिया के बारे में बात करना चाहेंगे? मुझे तो यह पता भी नहीं था छह हफ़्ते पहले तक कि सेल्फी क्या होती है। मैं कहती हूँ क्या? ओ हाँ, हर रोज 450 मिलियन ऐसी तस्वीरें हैं जो अपलोड होती हैं, 450 मिलियन। और ये तो अभी शुरुआत है। मैंने सोचा कि मैंने पिछले 40 साल गुजारे हैं स्वयं के लिए मर जाना सीखने के लिए। अब जिस पीढ़ी में हम रहते हैं वो पूरा दिन अपनी तस्वीरें उतारते ही बिता देते हैं। <laughs> पता है ये ज्यादा समय है, मेरा मतलब ये मुझे तनावग्रस्त कर सकता है यदि हर मिनट बाद मुझे अपनी तस्वीर लेनी पड़े। पता है मैं आपके साथ मजे कर रही हूँ, पर पता है मेरा मतलब है मुझे ये उत्तेजित कर देता है जब मैं लोगों को प्रचार कर रही होती हूँ और वो वहां है जबरदस्त गुस्ताखी, ये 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 बहुत ही बेकार। आमीन। मुझे पसंद नहीं आता जब मैं किसी के साथ लंच ले रही होती हूँ और पूरा समय जब मैं उनसे बात करने की हे, मैं नई टेक्नोलॉजी के पक्ष में हूँ। आज वो हमारे पास टेक्नोलॉजी है, वो मुझे पसंद है, पर आप उसे स्वयं को कंट्रोल नहीं करने दे सकते। आपको अपना ईमेल चेक करने की जरूरत नहीं जब आप बाथरूम जाते हो सुबह दो बजे। <laughs> पता है आपके जीवन में कुछ दौर थे जब आप इतने महत्वपूर्ण नहीं थे, और मुझे यकीन नहीं कि हमें से कोई भी इतने महत्वपूर्ण है कि किसी को दिन में चौबीसों घंटे हमें ढूंढने की जरूरत पड़ती हो या हम डर जाते हैं। मेरा मतलब मुझे पता है मैं कैसा व्यवहार करती हूँ जब अपना सेल फोन कहीं छोड़ देती हूँ। मुझे कोई फोन नहीं मिल रहा, पता नहीं कहाँ रख दिया, मैं पागल हो जाऊंगी। मुझे अपना फोन चाहिए, अभी ही मुझे ढूंढना पड़ेगा, पता नहीं कहाँ रखा होगा। देव अपने फोन का तभी जवाब देते हैं जब उनका दिल करता है। तो ये ऐसे है जैसे मैं कहती हूँ अपने फोन का जवाब दो जब मैं तुम्हें कॉल करती हूँ। खैर मैंने उसे साइलेंट पर रखा था जब मैं गोल्फ खेल रहा था। ओ। मैंने आपसे कहा था कि मेरे पास डेव की एक नई कहानी है, पर मुझे नहीं लगता था कि ये फिट होगी। बहुत बुरा हुआ यदि तुम डेव की कहानी सुनाना चाहते हो।
तो आपको वापस आना होगा। अब मैं आपसे एक अंतिम बात करती हूँ जो बहुत ज़रूरी है। याद रखें, तनाव उत्पन्न करता है डिज ईज और डिस ईज बन जाता है डिजीज। और बहुत सी बातें जो तनाव का कारण बनती है, जानते हैं, स्वयं की देखभाल ना करना तनाव का कारण है, ना सोना तनाव का कारण है, सही खाना न खाना तनाव उत्पन्न करता है। बहुत सी बातें हैं। चिंता तनाव उत्पन्न करती है, पर जल्दी देखता है वह हमारे लिए क्या करती है या पर क्या प्रभाव डालती है आत्मिक, मानसिक और भावनात्मक रूप से, और फिर अंत में शारीरिक रूप से, और वो बाकी सबको गड़बड़ कर देती है। ये क्या करता है? जब मैं अच्छी तरह से ये जानती हूँ कि मैं कुछ ऐसा कर रही हूँ जो असल में परमेश्वर नहीं चाहते कि मैं करूँ, या मैं ऐसा कुछ कर रही हूँ जो वो चाहते हैं कि मैं करूँ, जो शुक्र है कि जितना अधिक अरसे से आप मसीह में रहें और आप उस पर पार पा लेते, पर ये क्या करता है? मुझे एक दोषी अंतरात्मा देता है। इससे तनावपूर्ण कुछ और नहीं कि आपकी दोषी अंतरात्मा हो, और ये जानते हुए चलते रहना कि आप वो नहीं कर रहे जो आपको करना चाहिए, और वैसे भी उसे करते रहना जारी करते हुए। सबसे बड़ा एहसान जो हम में से कोई भी कर सकता है वो ये है कि आज ये वचनबद्धता दे कि परमेश्वर के अनुग्रह और दया के द्वारा हम पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलेंगे, क्योंकि वो हमें दिया गया है उस जीवन की ओर जाने को जो बहुतायत का है, जिसे हमें देने के लिए यीशु ने अपनी जान दी। और यदि हम उसकी अगुवाई की ओर चलें, मैं तनाव पर एक किताब लिखने वाली हूँ, वो मेरी सबसे बड़ी किताबों में से एक किताब है। पर आपको कुछ बताऊं, मैं स्वयं से पहले आपको रहस्य बता देती हूँ, हालांकि मैं चाहती हूँ कि आप ये किताब खरीदें। मैं आपको ये रहस्य बताऊंगी। पूरा रहस्य बिना तनाव के रहने का है कि आप पवित्र आत्मा के पीछे चलें। अब मुझे छुप कर उसकी ओर जाना होगा, पर बस इतना ही, मेरा मतलब इतना ही। आप जानते हैं कि क्योंकि यीशु ने कहा कि मैं आया ताकि तुम्हें जीवन मिले, बहुतायत का जीवन, और क्योंकि मैं जा रहा हूं, मैं तुम्हें पवित्र आत्मा भेजूंगा और तुम में रहेगा तुम्हारे मार्गदर्शन के लिए, तुम्हें सिखाने के लिए, पाप का आरोप हटाने के लिए, तुम्हें धार्मिकता का यकीन दिलाने के लिए। और यदि आप उनके अगुवाई में चलेंगे, वाओ, तो जीवन बहुतायत में मिलेगा। ऊर्जा, एक तेज रचनात्मक बुद्धि, शांत भावनाएं, बस पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलें। तो यदि आपसे कहता है चलो ये करें, और आप कहते हैं, फिर आपके कहते हैं मैं जाना चाहता हूं, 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 तो चलो बस आप ये कहें कि मैंने वचनबद्धता दी है कि किसी को कि जो कुछ भी हो मैं कोई और बहाना बना दूंगा। बस ये कह लें कि मैंने कमिटमेंट की है अपने सतासी साल की बूढ़ी मौसी को देखने की, जिसकी मैं देखभाल करती हूँ सोमवार को नर्सिंग होम में, और मैंने उसे बताया कि मैं आने वाली हूँ और वो बहुत उत्साहित है और मैं उसके लिए लंच लेकर जाऊंगी। ओह सुनो, एक बहुत बड़ी सेल लगी है, आपकी फ्रेंड कहती है। आप कह सकते हैं कि नहीं तो नहीं, मैं नहीं जाऊंगी, मुझे प्रार्थना के बगैर कहीं जाना पसंद नहीं। पर ओ मैं जाना चाहता हूँ, मैं जाना चाहता हूँ, मैं जाना चाहता हूँ, जाना चाहता हूँ, जाना चाहता हूँ। <laughs> तो मैं अपनी मौसी से कोई बेकार सा बहाना बना देती हूँ जो सचमुच एक मसीही झूठ बन जाता है। तो मैं अपना वादा नहीं निभाती और शॉपिंग चली जाती है और मैं पैसा खर्चती हूँ जो मुझे नहीं खर्चना चाहिए और मैं वो खाना खाती हूँ जो मुझे नहीं खाना चाहिए और पूरा समय अंदर ही अंदर मुझे बुरा लग रहा है क्योंकि मैं <laughs> ये जानती हूँ कि मुझे वो नहीं करना चाहिए था। फिर मैं घर जाती हूँ और पूरा दिन बुरा महसूस करती हूँ और उस रात मैं अच्छे से सो नहीं पाती। फिर मैं अगले दिन उठती हूँ थोड़ा डिप्रेस और थका हुआ महसूस करती हूँ और फिर मैं डॉक्टर के पास जाती हूँ, मैं डिप्रेस हूँ, क्या आप मुझे कुछ दे सकते हैं, मुझे चीयर अप कर सकते हैं? चलिए भी, क्या आप मुझे समझ रहे हैं? खैर, ये प्रोत्साहन है इस बात को सुनिश्चित करने का कि आप अपने शरीर की देखभाल करें। असल में वो ये घर है जिसमें आप रहते हैं और ये वो बर्तन है जिसके ज़रिए परमेश्वर काम करता है। और सच्चाई यह है, यदि आप उसे थका लें जो आपके पास है तो आप कहीं जाकर एक और नहीं खरीद सकते। तो मेरा मानना है कि शारीरिक रूप से अच्छा महसूस करने का रहस्य यह है कि आप एक निवेशक बने, एक जुआरी नहीं। इससे मेरे कहने का मतलब ये है कि अपने स्वास्थ्य में निवेश करें बजाय बहुत सी गलत बातें करने की, जुआ खेलते हुए कि आपको दुष्परिणाम नहीं मिलेंगे। और आत्मा में चल रहे हैं कि आप अपने प्राण में स्वस्थ हैं, अपने मन, अपनी इच्छा और अपनी भावनाओं में आप स्वस्थ हैं। क्या आप शारीरिक रूप से अच्छे स्वस्थ हैं?
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए बहुत ही कीमती हैं, जितना कि आप जानते हैं। हम आपकी सराहना करते हैं और इस सेविकाई को दुनिया भर में संभव बनाने के लिए हम अपने दोस्तों और सहभागियों को धन्यवाद देते हैं। हम साथ मिलकर भूखों को खाना खिलाते हैं, गरीबों को कपड़े देते हैं और कई देशों में सुसमाचार बांटते हैं। अपना प्रार्थना निवेदन भेजने के लिए कृपया आज ही संपर्क कीजिए। हमारे स्रोतों के बारे में और भी जानिए। Joyce की सभाओं की सूची देखिए। हमारे साथ सहभागी बनने के लिए, क्योंकि हम दुनिया भर में मसीह के प्रेम को बांटते हैं।
इसका खर्च उठाया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।